प्रूफ करना है that r o s जो है यह वाला अंगल है इस तर्म में तुम उसे प्रूफ करो ठीक है तो देखो सबसे पहले हम देखते हैं कि आंगल p o s plus आंगल s o r plus आंगल r o q क्या है 180 डिग्रीज क्योंकि लीनेर पहर है तीनों के स्ट्रेट लाइन पहर है तो यह क्या है आपके लीनेर पहर है ठीक अगला देखो यह हमें पता है कि इस आंगल is 90 डिग्रीज तो मैं कह सकती हूं आंगल p o s plus आंगल s o r मैं क्या करूंगे 180 इसको इधर लेके आऊंगे माइनस आंगल r o q को अब तुमको पता है यह तो मैं इसकी जगा 90 डिग्रीज क्योंकि यहां पर ही हमें मिल गया कि इन दुनों का सम 90 के इक्विल है ठीक है इसको तुम माल लो अपनी एक्वेशन 1 यहां भी रोको एक सेक्ट अंगल इसको लो तो अंगल r o s क्योंकि यहां पर r o s है तुमने से अकेल s o r को मैंने r o s कर दिया इधर की तरफ ठीक है इसको भी इधर लेलो is equal to को तुए हो जाएगा 90 माइनस आंगल p o s this is your equation 1 नाओ यह होगी तुम्हारी equation 1 ठीक अगला आजाओ देखो आंगल q o s q o s क्य क्या है अंगल q o r plus angle r o s के दोनों के सम के एक्विल है ठीक है अब तुम क्या कह सकते हो q o r कितना है 90 degrees यह पता है भाई है के नहीं plus angle r o s ठीक अब मैं क्या करूंगे r o s को अगें एक तरफ छोड़ो यह 90 उठाके मैं इधर लेके आती हो तो यह हो जाएगा angle q o s minus 90 degree हो जाए एक चीज़ करते हैं ऐसी छोड़ो इसको भी ऐसी छोड़ो ठीक मैंने क्या करा angle r o s इधर रखो यह उठाके इधर ला तो क्या हो जाएगा q o s minus 90 degrees वही बात है लेकिन अब तुम्हाई लिए आसानी हो जाएगी अब क्या करोंगे आड करो equation 1 और equation 2 को तुम आड करो ठीके क्या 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 करते है equation 1 और equation 2 को दुम्हें add करना ऐ ठीके adding equation 1 and 2 ठीके क्या मेलेगा वो देखते जरा सा इसको उपर कर दिते थाकि थोड़ी शी जगा हो जाएगे ना चलो वही रफ कर दिया मैंने तो चलो, क्या हो जाएगा twice of angle ROS है ना, twice of angle ROS, उपर क्या था तुम्हारे पास angle, equation 1 क्या थी 90 minus angle POS यह थी equation 1 यहाँ पर क्या है, तुम्हाँ पास equation 2 क्या है, angle QOS minus 90 degrees यह है, ठीक है मैंने क्या करा, दोनों equations को add कर दिया, अब क्या होगा अगला step, 90 से 90 कैंसल ठीक, ना, यह left with angle ROS is equal to angle QOS minus angle POS ठीक, क्या कर हो गया यह half उठा के धर दियाओ है के नहीं ठीक, तो तुम्हारे पास क्या बचा angle ROS is equal to half of angle QOS minus angle POS ठीक, यही तुमको proof करना था बहुत आसान है यह वाला और बहुत ही important question है, exam में आने के बहुत chances होते हैं, ठीक, अब आज हो question number 6 पे, देखो बेटा question number 6 है तुम्हारे